फिर वही दिल लाया। देखिए, कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जिनकी आपको जानकारी नहीं कि वो कमजोरी को कितना दूर करती है और बड़ी आसानी से मिलती है। और बड़ी खुशी की बात तो ये है कि ये भारतीय जड़ी बूटी से बनी हुई है। इसका होम्योपैथिक में नाम HYDROCOTYLE,ASIATICA है। HYDROCOTYLE जो दवा है इसका मदर टिंचर काम में लेवें आप, बीस बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार। कोई कारण से अगर मदर टिंचर ना मिले तो तीस पोटेंसी ले सकते हैं। इसको मंडुकपर्णी भी कहते हैं और ब्रह्म मंडूक भी कहते हैं आयुर्वेद के अंदर। तो ये एक तरह से अलग-अलग दावे हो गए लोगों के। कई लोग ब्राह्मी जो है उसको HYDROCOTYLE ही समझते हैं। एक ब्राह्मी की डुप्लीकेट होती है उसको मंडुकपर्णी कहते हैं, तो कई लोग उसको सही मानते हैं। तो हमें ये ब्राह्मी से बनी है या मंडुकपर्णी से बनी है, इसमें अपना समय बर्बाद नहीं करना। लेकिन ये बनी है भारतीय दवा से और हर जगह उपलब्ध है। नपुंसकता की ये एक बहुत ही अच्छी दवा है। इसके अलावा कमजोरी के साथ सिर में दर्द और चक्कर आना, चाइना में भी ऐसा होता है, लेकिन चाइना के अंदर शरीर से रक्त निकलने के बाद चक्कर आके कमजोरी आती है। माथे के पिछले भाग में दर्द होना, ये पिछला भाग इसमें दर्द होना, बड़ी अच्छी दवा है। हाँ, ये ल्यूकोडर्मा के अंदर भी काम आती है। हाँ, ये कोई मामूली दवा नहीं है। अके इसका रोगी का मन है वो अकेला रहना चाहता है, लेकिन अकेले रहने में भी डर लगता है। रोगी काफ़ी चिंतित रहता है, किसी विषय पर ध्यान ही नहीं देता। पेट के लक्षण में भूख न लगे, खाने की इच्छा न हो, खटी डकार आए, पेट में वायु संचित हो, मिचली पेट फूल जाए, पाकाशय में अकड़न युक्त दर्द, ऐसा लगना जैसे पेट में वायु गेंद के आकार में उत्पन्न हो रही है, पाकाशय में गर्मी महसूस होना, पेट में भुट भुट का शब्द होना, तेजी से आंतों का संकुचित होना और लीवर के ऊपरी हिस्से में दर्द होना, अगर इस तरह की जो पेट की समस्याएँ हैं तो ये दवा बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके पेशाब के जो लक्षण हैं, मूत्राशय का संकुचित होना, मूत्राशय यानी ब्लेडर का संकुचित होना, मल द्वार में जलन और खुजली होना, सॉरी मूत्राशय का संकुचित होना, मूत्र नली में उत्तेजना रहना, मूत्र की मात्रा अधिक आना, सदैव मूत्र त्याग की इच्छा होना, मूत्राशय की गर्दन के प्रदेश में उत्तेजना होना। इसका रोगी का मल जो है सरलांत्र में भार महसूस हो, मलद्वार में जलनी, जलन और खुजली, मल त्याग का प्रयास करना पर मल न निकलना, सूखा काला मल आवे। अब पुरुष के रोगों के अंदर ये क्या लिखते हैं, नपुंसकता। सबसे पहले शब्द इन्होंने लिखा है नपुंसकता, अंडकोश फूल जाना, उसकी त्वचा लाल हो जाना और उसमें सूजन आ जाना, पैर में पीला दाग होना, चेहरे, गर्दन, छाती, हाथ, जांघ, पीठ में तेज खुजली और बहुत अधिक पसीना आने के साथ एरिथीमा नामक त्वचा रोग भी होना। यानी कि ये शरीर में त्वचा रोग जो होते हैं, खाज खुजली, रक्त विकार, उनको भी ठीक करती है और नपुंसकता को भी ठीक करती है। अगर नपुंसकता के साथ में अंडकोश फुलावा रहता है और वहाँ की चमड़ी रेड होती है, उसमें सूजन आई रहती है, तो ऐसे हालात के अंदर इसका मदर टिंचर की जगह HYDROCOTYLE,ASIATICA का एक हज़ार में एक खुराक लेनी चाहिए। और अगर ये सब नहीं है, आप खाली ताकत के लिए ले रहे हैं तो मदर टिंचर ले सकते हैं। स्त्री के रोगों में योनि में तेज खुजली होना, यानी कि बहन बेटियों के इन्फेक्शन में बड़ी कामयाब है। योनि तथा गर्भाशय में प्रदाह, भार प्रतीत होना, गर्मी महसूस होना, दर्द, जलन, श्वेत प्रदर का स्राव होना, डिंब कोश में दर्द होना, गर्भाशय प्रदेश में प्रसव जैसा दर्द होना।
और चर्म रोगों के अंदर त्वचा का, त्वचा पर इसकी विशेष क्रिया होती है। मैंने शुरू में कहा था कि ल्यूकोडर्मा के जो पेशेंट हैं तो ल्यूकोडर्मा की होम्योपैथिक में ए एस एफ नाम की दवा सुप्रसिद्ध है। यानी कि कोई भी होम्योपैथिक डॉक्टर जो सफ़ेद दाग जिसको ल्यूकोडर्मा कहते हैं उसका रोगी जाएगा तो दवा की शुरुआत ए एस एफ यानी कि आर्स सल्फ फ्लेव थ्री एक्स इसकी टेबलेट से शुरुआत करेंगे और ये बड़ी इफ़ेक्टिव दवा है ल्यूकोडर्मा की फेमस। तो थ्री एक्स कई महीने देने के बाद सिक्स एक्स देते हैं, सिक्स एक्स के बाद में फिर तीस पोटेंसी देते हैं। और जब लगता है कि रोग ठीक नहीं हो पा रहा तो बीच बीच में HYDROCOTYLE का एक हज़ार में या दस हज़ार में एक आध खुराक देते हैं। तो हाँ, ये जो दवा है HYDROCOTYLE. इसके अलावा जो फील पाँव होता है, हाथी जैसा पाँव हो जाता है, उसको एलिफेंटाइटिस कहते हैं और एक पैर हाथी के पैर के समान हो जाता है, बड़ी तकलीफ़ होती है। तो उसकी ये एक बहुत ही पेटेंट दवा है। तो इसके अंदर इसकी पोटेंसी का ही प्रयोग करना चाहिए। तीस में करो या दो सौ में करो, अपने डॉक्टर से एडवाइस करके। तो हाथी पाँव का रोग है उसमें ये बड़ा लाभदायक है। कुष्ठ का और ल्यूकोडर्मा का मैंने आपको बता ही दिया। इसके अलावा मुहासे वगैरह भी ठीक हो जाते हैं और गले के अंदर अगर गांठें हैं, खुजली है, पसीना आता है तो उसमें भी ये लाभ करती है। आयुर्वेद इसके लिए क्या कहता है संस्कृत में, देखो आयुर्वेद ने इसको ब्राह्मी माना है, जबकि लिखा हुआ है मंडुकपर्णी। अब मैं आपको श्लोक सुनाता हूँ। ब्राह्मी हिम रसा तिक्ता लघुर मेध्या।